नमस्कार दोस्तों मेरा नाम सौमित्र देवनाथ है और आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल गुई और मुई तो दोस्तों आज का टॉपीक है और टो विंडर रिकंचलेशन पार्ट वर्ड रिकंचलेशन मेंज किसी भी दो पार्टियों के पीछ हुए लेंदें से को फाइंड आउट करना ही हम रिकंचलेशन कह सकते हैं ठीक है और यह दो पार्टियों कौन हो सकते हैं बैंक कस्टमर्स यह बड़े इंडर्श्री या फिर छोटे सॉपक्यूपर्स या बड़े सॉपक्यूपर्स कोई भी हो सकते हैं जिनके बीच पर्चिस या से से तो इसे समझने के लिए दोस्तों वीडियो को पूरा दिखिए और अगर चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों प्लीज इसे लाइक शेर के साथ सब्सक्राइब भी कर दीजिए इससे मिने नए वीडियो से नोटिफिक्शन सबसे पहले आप तक पहुच जा पा रहे हैं यानि दो खाता पाई यानि इन दो पार्टियों के बीच में पार्ची से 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 लेटेड जो टांजेक्शन हुए है उससे लेटेड यह लेजर है जिसमें सबसे पहला पार्टी है जीवाई के सप्लेयर यानि ग्रोय और नोलेज़ इंडेस्ट्री जो कि मेरी इसमें जो टांजेक्शन सबसें उससे लेटेड है और इसमें मुझे यह फाइंड आउट करना है कि मेरे लेजर में क्लोजिंग बैलन्स जीरो सवाप्ट हो रहा है जो यह आप देख पा रहे हैं लेकिन वेंडर के लेजर में जो आउट इस्टेंडिंग है वो 89,100 हो रहा ह तो इन दो लेजरों का रिकांसलेशन करने के बाद मुझे यह पता चला यह देखिएगा मैंने रिकांसलेशन एक फॉर्मेट त्यार किया है इसे मैं थोड़ा से बता देता हूँ जिसमें मैंने क्लोजिंग बैलेंस एस पर जीवाई के बोग जो की मेरा है क्लोजिंग बैल से टेली किया है 89,000 ते अंती हिन दोनों ही लेजर के बीच में जो डिफ्रेंसे आ है वह आप सेंटर में देख पा रहे है जिसे मैंने एड़ और लेस किया है सबसे है पहले डिफ्रेंस के है दोस्तू डोनों ही लेजर में वह है ओपनिंग बैलेंस के डिफ्रेंस ओके 32,578 क और second आपका जो difference है वो unbook invoices in our book यानि मेरे book में 28,498 invoices ही book नहीं हुआ है तो जो की वो ये चार invoices है राइट साइड में आप unbook invoices की list भी देख पा रहे हैं जिसमें ये चार invoices vendor के ऐसे हैं जो की 28,498 के जो मेरे book में entry नहीं हुए है third difference क्या है unbook payment in vendor book यानि मैंने जो payment किया है उसमें से 29,848 का जो payment है वो आपका vendor book में ही entry नहीं हुआ है ठीक है next जो difference है वो है access book in vendor book यानि vendor के book में 8,904 का access booking हुआ है ये call-concing voices का गेंच में है वो लिस्ट आप right side में नीचे आप देख पा रहे हैं यहां पर वो ये चार invoices हैं जिसका की amount 44,163 मेरे book में इस amount चिंट ही है लेकिन ये same invoice का जो booking है vendor के book में वो 53,067 का है और इन दोनों ही laser का difference ही वो है 8,904 का ठीक है और next अपना जो difference आ रहा है वो material return यानि मेरे पास ऐसा कुछ material लाया था जो कि damage हो चुगा था जिसे मैंने vendor को return कर दिया था वो 13,819 का तो वो मेरे book में मैंने तो entry कर दिया था लेकिन इसका जो adjustment entry है वो vendor ने अपने book में नहीं किया है अब बात करते हैं हम potomation का यह format automate किस तरह से है तो अब मैं आपको बताऊँगा कि इस format को इस तरह से करना है तो मैं अब आता हूँ मेरे जो second vendor वो है B company मैं B company से भी कुछ mark purchase करता हूँ यहां पर आप देख पा रहे हैं कि B company का भी laser मेरे पास है और मेरे book में B company का क्या laser है वो भी यहां पर किया हूआ है तो मुझे क्या करना है कि मैं अब इस B company का laser को मैं just copy करूँआ हूँ जो कि मेरे book में जो entry है मैंने उसे just copy किया है copy करने के बाद जो सबसे पहला जो seat है जो की laser का है वहां पर मैं एक column दे जाके मैंने paste कर दिया यहां पर आप देखेंगे दोस्तों कि बीच में मैंने black portion से column को मैंने partition किया है जिसके right side में आपको vendor का laser को paste करना है और left side में आपको अपना laser को paste करना है तो मैंने left side में मैंने B company laser जो की मेरे book में entry हुआ है वोस laser को मैंने यहां पर paste किया है और अब मैं B company laser को जो की यहां पर मैं रखा हुआ है B company laser को मैंने just copy किया और same seat पहले seat में laser में मैंने आके right side में मैंने just paste कर दिया यहां पर मैंने R से B company laser को मैंने paste कर दिया अब हम आते हैं दोस्तों रिकंसिलेशन सीट पे रिकंसिलेशन सीट पे आने कवाद आप देखेंगे कि आपका लेजर रिकंसाइल हो चुका है दोस्तों कहां कैसे आप यहां देखेंगे यहां पे क्लोजिंग बैलन्स है इस पर जीवाई के बुक, cela मैं एक कहींACH के लिए यहां दिखेंगे कि जो closing balance है हमारे book में 28,17,904 और just यहां पर आप देखें कि वेंडर book में जो closing balance है वो है 46,25,113 इसे भी मैं टेली करवा देता 46,25,113.12 यह आपका laser reconcile हो चुका है दोस्तों इसके बीच के जो differences है वो भी में बता दो कि सबसे पहला जो difference है वो है आपका opening balance में 55,5,481 का second difference है find out वो है कि unbooked invoices in our book मतलब हमारे book में जो की invoices book नहीं हुए जिसका list आप details आप right side पर देख पा रहे है unbooked invoices में यहां पर आप total 6 invoices देख पा रहे हैं जिसके तीन invoices मेरे book के हैं और तीन invoices vendor book के हैं यानि जो 55,40,376 का जो की मेरे book में entry नहीं है जो की हमारे vendor vendor के invoices है और तीन invoices जो की 6,383 का है वो आपका vendor book में entry नहीं है unbooked invoices in vendor book ओके next difference क्या है unbook payment in vendor book यानि vendor के book में मेरे दोरा जो payment किया गया है उसमें से 11,60,935 का जो payment है नहीं हुआ है नेक्स जो difference आप देख पा रहे है वो है short credit note booked in our book यानि जो credit note है वो हमारे book में short entry हुआ है यानि 349,400 का short booking हुआ है तो यह सब differences आपका automatic generate हुआ है दोस्तों इसमें आपको कुछ रही करना पड़ा आपको सिर्फ just laser को आपको paste करना है एक अपने book में जो laser है vendor का वो paste करना है जो कि आप left side में paste करेंगे और right side में आप vendor के laser को paste करेंगे मैं अब अपने 3rd vendor पर आता हूँ मेरा 3rd vendor है वो है C Company यहां पर देख पा है C Company का laser भी यहां पर दिया हुआ है प्लस मेरे book में C Company का laser वो भी यहां पर website में आप देख पा रहे हैं तो मैं अब क्या करूंगा कि just मुझे कुछ नहीं करना मुझे just अपने laser को copy करना है जो कि C Company का है उसे मैंने just copy किया जो पहला seat है जो कि laser का है मुझे एक कॉलम में जाया कि उसे just paste कर देना है मैं यहां से फिर से बता दो दोस्तों जो black column है उसके left side में आपको अपना laser paste करना है और right side में आपको vendor का laser paste करना है तो अब मैं vendor का laser पर यहां पर आता हूँ सब्सक्राइब करना है तो आपको क्या करना है सबसे पहले तो अपने आपको आपको क्या करना है आपको जहां पर वो laser paste करना है उस area को पहले आप clean कर लीजेए ठीक है data को मैंने पहले clean कर लिया heading को रहने दीजिएगा heading के option based पर ही मैं अब उस C company का laser based से required columns को copy करके आप मैं इसमें paste कर आँगा जैसे सबसे पहले column इसमें क्या है date है तो मैं C company के column से मैं सबसे पहले date को copy कर लिया और LA seat पर आता हूं laser पर और वन रोज छोड़ दीजिएगा वन रोज छोड़ने के बाद second मैं उसे paste कर देता हूं ठीक है देन उसके बाद required column कौन सा है required column देने लिये है invoice number okay invoice number को भी मैं copy कर लेता हूं then मैं यहां पर invoice number कहां पर आप देखें कि V column पर voucher number वह आपका invoice number मैं वहां पर paste कर देता हूं ठीक है document type को भी मैं copy कर लेता हूं और just document type आपका जो की V column है voucher type जिसका heading है वहां पर मैं paste कर देता हूं then उसके बाद आप आप आईए debit और credit amount को आपको paste करना है तो मैं vendor के laser से अब मैं debit और credit जो amount है उसे मैंने copy कर लिया और यहां पर मैंने paste कर दिया ठीक है और आप particular मेरे लिए required नहीं है आप अगर चाहते हैं तो जो required data है जो कि आपके लिए information चाहिए आपको जो तो आप यहां से ले सकते हैं जैसे मैं मेरे लिए required कुछ नहीं है फिर भी मैं आपके लिए invoice number को मैं copy कर लेता हूं यह आपका एक size number इसे मैंने copy किया copy करने के बाद मैं यहां पर जैसे paste करती है मेरे लिए required field है date, voucher type, voucher number, debit credit और आपको opening balance को भी यहां पर copy करके paste करना है तो opening balance जैसे यहां पर जो laser को formatting हो cumulative balance के paste पर है तो मैं इसे just copy कर लूँगा और यह आपका cumulative balance actually यह आपका debit balance है मैंने just copy करके paste कर दिया, ठीक है, तो इतना करने के बाद आपको कुछ नहीं करना है just आप reconciliation sheet पे, reconciliation sheet पे आने के पद आप देखेंगे कि आपका laser reconcile हो चुका है वो कैसे, आप यहां देखेंगे कि हमारे book में जो closing balance है वो है 12,21,885 इसे मैं आपको टैली करवा देता हूँ, यह आपका है यहां देखेंगे दोर्स तो यह आपके book में जो closing balance दिखा रहा है और मैं reconciliation sheet पे आने के आपको दिखा रहा हूँ, कि 30,16,371.02 एक्षेंग हमारा closing balance है वो winter closing balance से match हो चुका है और उनके बीच में हमारा laser और winter के laser के बीच में जो differences है वो आप देख पा रहें आपे सबसे पहला difference है वो आपका opening balance में है second difference है वो आपका unbooked invoices in our book जिसका details आप राइश एंट देख पा रहेंगे कि सारे जो invoices है इसमें से कुछ चार invoices जो कि vendor के है वो मेरे book में entry नहीं है जिसका amount 165,357 का है और मेरे जो invoices है वो head to like 59,786 का vendor book में entry नहीं है और वो differences में आपको दिखा देता हूँ यहां पे short credit note की booking हुई है हमारे book में माया 71 का next आप आएगे unbooked payment in our book देखे दोस्तों यहां पे note करने वाली बात है कि unbooked payment in our book हमारे book में unbooked payment कैसा है सकते है कि payment हम vendor को कर रहे है तो यहां पे मैं आपको यह समझाना चाहांगा कि यह जो लेजर है वो है आपका April 21 से September 21 यहां पे हुआ कि हुआ है दोस्तों कि 31st March 2021 मैंने अपने book में payment entry पास कर लिया था लेकिन vendor book में वो entry एक April 21 को आया है ठीक है तो यह जो laser detail laser है वो आपका A1 April 21 से है इसलिए according to this laser हमारे book में यह entry नहीं है यानि इस payment की entry हमारे book में नहीं है एक April से ओके इसलिए यह यहां पे सोग हो रहा दिन जो हमारा जो difference है वो invoice cancelled and vendor book 7,857 का जो invoice वो vendor book में cancelled है वो भी entry नहीं है तो यह जो difference है आपका automate generate हुआ है ठीक है दोस्तों दोस्तों आपको इस format का इस्तमाल करना है आपको जस्ट laser वो copy करना है जो कि आपका होगा और आपके vendor का होगा उसे आपको seat number 1 जो कि laser यहां पे paste करना है सिर्फ आपको यहां पे laser को paste करना है और आप देखेंगे कि reconciliation seat में आपका laser reconcile हो चुगा है और वहां पे statement prepare हो चुगा है ठीक है दोस्तों यहां पे मैं आपको बताना जाओंगा दोस्तों कि इस statement के नीचे आप एक document type देख पा रहे है इसका क्या काम है इसका एक important काम है दोस्तों यहां पे जैसे मैं बता दूँ कि serial number 1 में मैंने जो लिख है document type वो आप देखेंगे कि slash invoice, slash standard, slash sales, slash customer invoice यह क्या है वो customer invoice पे लिखा है document type पे इत्यान देखेंगे दोस्तों कि जो invoice का जो नाम entry है वो customer invoice based भी किया है और same उस invoice को मेरे book में document type का standard है ठीक है document type में नोट किजिए कि आप जो invoice की booking हुई है मेरे book में वो standard नाम से हुआ है और vendor book में same customer invoice के तो यहां पे आपको invoice को का document type को indicate करना है जैसे मैंने यहां पे लिखा है slash invoice slash standard slash sales slash customer invoice उसी तरह से serial number 2 पे आप देखेंगे कि invoice cancel हुआ है तो उस से related document type क्या लिखा हुआ है आपके book में और vendor के book में तो यहां जैसे मैंने एक पहले लिखा है invoice cancellation ठीक है माल लिजे किसी के laser में आपको canceled invoice लिखा हुआ है तो उसे क्या लिखना है आपको लिखना है वो slash पहले लिखना है फिर canceled invoice okay ध्यान रखेंगे दोस्तों आपको जो भी word लिखना है वो slash के अंदर में यानि उस word के starting में आपका slash होना चाहिए और end में भी slash होना चाहिए ठीक है उस तरह से आप यहां पे indicate कर देंगे और थर्ट पे आप देखेंगे कि यह payment से related document type है ठीक है जो भी word मैंने यहां पे लिखा है हो मैंने double slash के अंदर लिखा है 4th year number पे देखेंगे आप payment cancel से related document type है 5th में आप देखेंगे कि credit note से related document type है जैसे हम देखेंगे credit memo है credit note है credit है किसी के invoice में only C और N हो ठीक है देखेंगे कि दोस्तों मैंने C और N लिखा है इसे भी मैंने double slash के अंतर पे ही लिखा है उसी तरह से मैंने six पे return या customer return जो की model मैंने return के उससे related मैंने लिखा है 7th मैंने T से 34 इसको लिखा है तो यानि आप जो document type है अगर आपको इसके लावा मुझे लगता है तो है नहीं कि कुछ और भी होंगे अगर आपको लगता है कि इसके लावा और भी category है तो आप आगे भी link सकते है क्योंकि इसके page पर laser reconcile होता है ठीक है तो यह important part है okay तो दोस्तो आपको इस format को इसी तरह से इस्तेमाल करना है और अगर आपको इस format के कोई परिसानी आ रही है या कोई आपके मन में कोई सवाल है कोई queries है या कोई suggestions है तो आप प्लीज मेरे comment 6 लिख दीजेगा मैं उसका आपका जल्ही जवाब दूगा और इस format को बनानी के पीछे क्या formula क्या ट्रिक्स के इस्तमाल किया गया है उसे मैं आपको इसी वीडियो के second part में आपका explain करूँगा तो तब तक मुझे इजाज़त दीजेगा दोस्तों और आप खुस रहिए और अपने आसपास के लोगों को भी खुस रखिएगा धन्यवाद